आप देख रहे हैं YMS NEWS 24। आइए देखते हैं आज की खबर। सिद्धार्थनगर उपमहानिरीक्षक क्षेत्र मुख्यालय सशस्त्र सीमा बल गोरखपुर के तत्वाधान में आयोजित 43 वाहिनी सिद्धार्थनगर द्वारा सीमावर्ती जनता को सूखा राशन एवं सैनिटरी पैड का किया गया वितरण। 43 वाहिनी सशस्त्र सीमा बल सिद्धार्थनगर की सीमा चौकी बजहा में क्षेत्रक मुख्यालय गोरखपुर के उपमहानिरीक्षक श्री मंजीत सिंह पड्डा ने लॉकडाउन के दौरान आमजन की दैनिक जरूरतों की दिक्कतों को समझते हुए सीमावर्ती जनता के बीच स्वयं आकर 50 गरीब एवं जरूरतमंद परिवारों को सूखा राशन वितरित किया। साथ ही साथ 75 ग्रामीण महिलाओं के लिए सैनिटरी पैड को वितरित करने की व्यवस्था करवाई और सीमावर्ती जनता को यह विश्वास दिलाया कि किसी भी परिस्थिति में सशस्त्र सीमा बल उनके साथ खड़ा है। सशस्त्र सीमा बल के ध्येय वाक्य सेवा,सुरक्षा, बन्धुत्व को सर्वोपरि मानकर ग्रामीणों को बताया कि जैसे सीमा पर आपकी सुरक्षा अनेक सामाजिक कार्यक्रमों के माध्यम से पूर्व में भी आपसे बंधुत्व रखा है, उसी क्रम में आज कोरोना महामारी के समय भी आपकी मदद के लिए हम प्रतिबद्ध हैं। भारत सरकार व राज्य सरकार के द्वारा जारी दिशा निर्देशों का अक्षरशः पालन करने का संकल्प भी ग्रामीणों ने लिया है एवं ग्रामीणों ने भी डीआईजी महोदय को भी आश्वस्त किया कि हम सभी सामाजिक दूरी का पालन करेंगे, मास्क का प्रयोग करेंगे व अनावश्यक रूप से कहीं पर भी बाहर नहीं जाएंगे, जिससे कोरोना महामारी को जड़ से समाप्त किया जा सके। इस अवसर पर मनोज कुमार उप कमांडेंट, सहायक कमांडेंट संजीव कुमार बोरा, चांद नस्कर, नितिन सिंह, लालचंद तीतासी, अनुज कुमार गिरी, विनायक तिवारी एवं सुशील पांडे आदि उपस्थित रहे। 43 वाहिनी सशस्त्र सीमा बल के उप कमांडेंट श्री मनोज कुमार ने बताया कि सीमा क्षेत्र की जनता को बल व अन्य एजेंसियों के साथ समन्वय स्थापित कर उनको हर संभव मदद के लिए बल के उच्च अधिकारी व अन्य सभी बलकर्मी निरंतर प्रयासरत है। सिद्धार्थनगर से जयराम यादव ब्यूरो चीफ के साथ चंद्रभान यादव उप ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट।